नमस्कार and welcome to esmartereveryday channel. दोस्तों bihar police में दोस्तों बहुत ही बम्पर वैकेंसी आ चुकी है। अगर हम बात करें टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी की तो इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे यहाँ पर वैकेंसी जारी हो चुका है और अदर स्टेट वाले भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो आपके लिए दोस्तों एक सुनहरा मौका यहाँ पर मिल रहा है bihar police में यहाँ पर जॉब करने के लिए। और इस वीडियो को आपको लास्ट तक देखते रहना है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि इसका पेपर का एग्जाम तो आपका होगा ही होगा, लेकिन मेन जो आपका जो सिलेक्शन का जो मेगा अगर हम करें कट ऑफ यहाँ पर किससे तैयार होगा, तो वो फिजिकल पर यहाँ पर कट ऑफ वगैरह तैयार होता है। तो उस चीज़ को भी आपको ध्यान रखना है कि आपका दौड़ वगैरह, रनिंग वगैरह कितना क्या नंबर आपको लाने की आवश्यकता है। साथ में पेपर भी आपको यहाँ पर बताऊंगा कि पेपर में कितना नंबर मार्क्स आपके आने चाहिए, तो दोस्तों आप फिजिकल के लिए क्वालिफाई होंगे। पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। अगर आज से पहले बिहार के भर्ती के बारे में अगर आपने कभी भी कोई भी इन्फॉर्मेशन आपको नहीं है तो इस वीडियो को देखने के बाद आपके मन में कोई भी डाउट नहीं रहेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। उससे पहले हमेशा की तरह अगर आप, आपके घर परिवार में कोई भी कैंडिडेट या मेल हो चाहे फीमेल हो bihar police की भर्ती का इंतजार कर रहे थे, उन तक ये वीडियो जरूर शेयर कर दीजिएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती की तरफ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन यहाँ पर जारी हो चुका है, जिसका दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं इसमें bihar police सिपाही सर्वग में जिला पुलिस के लिए यहाँ पर भर्ती निकाली गई है। बिहार विशेष यहाँ पर सशस्त्र पुलिस या अन्य इकाइयों में दोस्तों पुरुष महिलाओं के लिए यहाँ पर रिक्तियाँ जो है यहाँ पर सीधी नियुक्ति यहाँ पर जो भर्तियाँ हैं इसको निकाला गया है। फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट है दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं बीस जुलाई दो हज़ार तेईस तक दोस्तों फॉर्म जो है आप भर सकते हैं। विज्ञापन संख्या आप देख सकते हैं जीरो वन ऑब्लिक दो हज़ार तेईस है। इसके अलावा लेवल थर्ड के तहत आपको सैलरी वगैरह दोस्तों इसमें दी जाती है। और यहाँ पर पदों की संख्या दोस्तों देख सकते हैं इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे यहाँ पर पद जारी किया गया है। और इसमें अदर स्टेट वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, जैसे यूपी वाले हो गए, एमपी वाले हो गए, अदर स्टेट वाले भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन वो जनरल कैंडिडेट यहाँ पर जनरल कैटेगरी में काउंट किए जाएंगे। ठीक है, फॉर्म दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं बीस जून से यहाँ पर फॉर्म जो भरना जो है वह चालू कर दिया जाएगा और सीएसबीसी की ऑफिशियल वेबसाइट से जाके आप इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, अब एक चीज़ आपको ध्यान रखना है, जब आपका रिटर्न एग्जामिनेशन के लिए जब आप जाएंगे तो आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि आपको जो रिटर्न एग्जामिनेशन होगा हंड्रेड मार्क्स का, उसमें थर्टी परसेंट से ज़्यादा यहाँ पर नंबर आपके होने चाहिए। ठीक है, थर्टी परसेंट से ज़्यादा होने वाले कैंडिडेट को ही आपको फिजिकल के लिए कॉल किया जाएगा और रिटर्न एग्जामिनेशन का जो नंबर है वो आपका कहीं भी नहीं जुड़ेगा। बस आपको इतना नंबर लेकर आप आना है कि आपका फिजिकल के लिए कॉल यहाँ पर आ जाए और आपको फिजिकल के लिए यहाँ पर जाना हो। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि इसमें योग्यता क्या होनी चाहिए। देखिए, अगर आपने किसी भी बोर्ड यहाँ पर संस्थान से या राज्य या केंद्र सरकार द्वारा जो भी मान्यता प्राप्त संस्थान है उनके द्वारा अगर आपने ट्वेल्थ पास किया हुआ है, ट्वेल्थ आपने किसी भी स्ट्रीम से किया हो, आर्ट से किया हो, कॉमर्स से किया हो, साइंस से किया हो, किसी से किया हो, आप दोस्तों एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा एज यहाँ पर क्या मांगी जाती है, अगर आप जनरल कैंडिडेट है तो आपकी उम्र कितनी होनी चाहिए, मिनिमम उम्र तो अठारह साल होनी चाहिए और मैक्सिमम उम्र पच्चीस वर्ष यहाँ पर काउंट किया जाएगा। अदर स्टेट वालों को भी पच्चीस वर्ष तक काउंट किया जाएगा। और एज का कैलकुलेशन है दोस्तों एक आठ दो हज़ार से अपने डेट ऑफ बर्थ के अनुसार आपको कैलकुलेट करना है कि मिनिमम आपका डेट ऑफ बर्थ 18 साल होना चाहिए और मैक्सिमम 25 ईयर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए अगर आप जनरल कैंडिडेट के अंतर्गत आते हैं, मेल फीमेल दोनों को। इसके अलावा अत्यंत पिछड़ा वर्ग हो गया, पिछड़ा वर्ग के पुरुष पुरुष महिलाओं के लिए यहाँ पर देख सकते हैं सत्ताईस वर्ष है। पिछड़ा वर्ग अत्यंत पिछड़ा वर्ग महिलाओं के लिए यहाँ पर अट्ठाईस वर्ष है। अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए दोस्तों यहाँ पर तीस वर्ष है और यहाँ पर बाकी देख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर जो है आपकी हाइट कितनी होनी चाहिए, देखिए सबसे पहले अपना हाइट वगैरह नाप लीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे होते हैं जिनकी हाइट भी कम होती है, फॉर्म फिलअप कर देते हैं, पेपर भी निकाल लेते हैं, फिर बाद में फिजिकल में जाके हाइट में बाहर हो जाते हैं। इससे पहले आपको सारी जो एलिजिबिलिटी कंडीशन यहाँ पर मांगी हुई है उन सभी चीज़ों को आपको फुलफिल करना चाहिए, तभी दोस्तों आपको फॉर्म वगैरह यहाँ पर भरना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा ऊंचाई की बात करें तो अगर आप सामान्य पिछड़ा वर्ग पुरुष के लिए यहाँ पर हाइट की बात करें तो एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर यहाँ पर हाइट मापी जाएगी। जनरल कैटेगरी और अदर स्टेट वाले के भी हाइट भी एक सौ पैंसठ यहाँ पर मापी जाएगी। अत्यंत पिछड़ा वर्ग पुरुषों के लिए एक सौ साठ सेंटीमीटर हाइट मापी जाएगी। अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति पुरुषों के लिए एक सौ साठ सेंटीमीटर हाइट मापी जाएगी और सभी वर्गों के महिलाओं के लिए यहाँ पर जो है एक सौ पचपन सेंटीमीटर हाइट मापी जाएगी और अदर स्टेट की भी जो महिला होगी उनकी भी हाइट दोस्तों एक सौ पचपन सेंटीमीटर मापी जाएगी। अगर हम सीना की बात करें तो यहाँ पर सामान्य वर्गों के लिए पिछड़ा वर्ग के लिए जो चेस्ट है इक्यासी से छियासी यहाँ पर होना चाहिए। अत्यंत पिछड़ा वर्ग पुरुषों के लिए इक्यासी से छियासी है। इसके अलावा अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए सेवेंटी नाइन से एटी फोर यहाँ पर चेस्ट मापी जाएगी। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर वजन जो है यहाँ पर देख सकते हैं सभी महिलाओं के लिए यहाँ पर न्यूनतम अड़तालीस वजन से किलोग्राम जो है इससे कम वजन नहीं होनी चाहिए फिजिकल के दौरान, ठीक है। तो वजन भी आपका महिलाओं के लिए यहाँ पर जो है मेजरमेंट किया जाएगा, इस बात को ध्यान रखना है, क्योंकि महिला जो है यहाँ पर जब फिजिकल की तैयारी करती हैं तो उनका वजन दोस्तों यहाँ पर कम होता ही होता है, लेकिन आपको वजन जो है अड़तालीस, अड़तालीस के जी से यहाँ पर कम नहीं होना चाहिए, इस बात को आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा पहला जो है यहाँ पर पहला जो चरण होगा आपका लिखित परीक्षा होगा, जो सौ नंबर का क्वेश्चन आपका पूछा जाएगा टेंथ लेवल का दोस्तों यहाँ पर बता रखा है। मैट्रिक स्तर समका स्तर का दोस्तों आपका जो है ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, दो घंटे का समय मिलेगा, एक क्वेश्चन एक मार्क्स का होगा। नो, इसमें किसी प्रकार का कोई भी नेगेटिव मार्क नहीं होता है, ओएमआर बेस्ड आपका टेस्ट होता है। इसके अलावा दोस्तों इसमें मैंने आपको शुरुआत में बताया था तीस परसेंट से ज़्यादा नंबर आने चाहिए। तीस परसेंट यानी कि तीस परसेंट तो कहने की बात है, यहाँ पर आपको दोस्तों सत्तर से पचहत्तर नंबर आपको इस बार इसमें रखना ही रखना होगा, यानी कि यहाँ पर जो है रिटन एग्जामिनेशन में। इसके अलावा दोस्तों द्वितीय चरण की परीक्षा होगी, जो पहले चरण यहाँ पर क्वालिफाई कर लेंगे उनका द्वितीय चरण यानी कि फिजिकल के लिए कॉल किया जाएगा, जिसमें दोस्तों दौड़ की बात करें, दौड़ यहाँ पर होगी जिसमें अधिकतम अंक यहाँ पर मिलेंगे। देखिए आपको अच्छा से अच्छा दौड़ लगानी है या अच्छा से अच्छा आपको गोला फेंक करना है या आपको अच्छा से अच्छा ऊंचा कूद करना है, क्योंकि इसी के बेस पे आपका सिलेक्शन होगा, ठीक है। पेपर के बेस पे सिलेक्शन नहीं होगा, फिजिकल के बेस पे सिलेक्शन होगा। यहाँ पर देखेंगे दौड़ यहाँ पर अधिकतम पचास अंक रखा गया है सभी कोटि के पुरुषों के लिए। यहाँ पर दोस्तों वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर की रेस होगी, जिसमें पाँच मिनट के कम समय में कोई जो मेल कैंडिडेट है, पुरुष है, वो दौड़ कंप्लीट कर लेता है सोलह सौ मीटर का, तो उसके पूरे के पूरे पचास अंक दे दिए जाते हैं। पाँच मिनट से लेकर पाँच मिनट बीस सेकंड तक चालीस अंक मिलते हैं। पाँच मिनट बीस सेकंड से लेकर यहाँ पर पाँच मिनट चालीस सेकंड तक कोई कैंडिडेट यहाँ पर रेस कंप्लीट करता है सोलह सौ मीटर का, तो तीस अंक दिए जाएंगे। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो है टाइमिंग के अनुसार यहाँ पर जो है नंबरों को दिया जाता है। इसी प्रकार से छः मिनट से अधिक समय ले लेने पर अभ्यर्थी को असफल घोषित कर दिया जाता है। तो आपको कोशिश करना है दोस्तों पाँच मिनट से कम, पाँच मिनट पाँच मिनट बीस सेकंड तक आपको रेस जो है सोलह सौ मीटर की कंप्लीट कर लेनी है, ताकि दोस्तों एक अच्छा नंबर जो है आपको अर्जित हो सके। इसके अलावा सभी कोटि की महिलाओं के लिए भी यहाँ पर जो है एक किलोमीटर की रेस होगी। चार मिनट से कम समय में कोई महिला रेस कंप्लीट करती है तो पूरे के पूरे पचास अंक दे दिए जाते हैं और उसके अनुसार ज़्यादा ज़्यादा यहाँ पर समय लेने पर उस हिसाब से नंबर यहाँ पर देखने को मिलेगा। गोला फेंक की बात करें तो अधिकतम अंक जो है पच्चीस अंक दिए जाएंगे। सोलह पॉइंट का गोला जो है आपको फेंकना होगा सोलह फीट तक, जिसमें सोलह फीट से सत्रह फीट तक फेंकते हैं तो नौ अंक मिलेंगे। लेकिन आपको कोशिश करना है उन्नीस फीट से ज़्यादा बीस फीट तक फेंके और बीस फीट से ज़्यादा भी फेंक देते हैं तो आपको पूरे के पूरे पच्चीस अंक दे दिए जाते हैं। इसी प्रकार से यहाँ पर जो है सोलह फीट से कम फेंकने वाले जो अभ्यर्थी, पुरुष अभ्यर्थी होंगे, उनको असफल घोषित कर दिया जाएगा, यानी कि सोलह फीट से तो यहाँ पर ज़्यादा आपको फेंकना ही फेंकना होगा, ठीक है। इसके अलावा ऊंची कूद यहाँ पर पच्चीस नंबर यहाँ पर मिलेंगे। चार फीट कूदते हैं तो यहाँ पर तेरह तेरह अंक देंगे। चार फीट चार इंच कूदते हैं तो सत्रह अंक मिलेंगे। इसी प्रकार से पाँच फीट तक कूद देते हैं तो पच्चीस के पच्चीस अंक दे दिए जाएंगे पुरुषों के लिए। वहीं दोस्तों यहाँ पर बात करें महिलाओं के लिए, यहाँ पर देख सकते हैं न्यूनतम तीन फीट आपको कूदना होगा। तीन फीट कोई महिला कूदती है तो तेरह अंक मिलेंगे। इसी प्रकार से चार फीट कोई महिला कूद देती है तो पच्चीस के पच्चीस अंक दे दिए जाएंगे, ठीक है। और जो आपका फिजिकल होगा उसी के बेस पे सारा कुछ निर्धारित होगा। मेगा सूची जो है इसी के नंबर पे आधार पे आपका मेगा सूची यहाँ पर तैयार किया जाएगा। और यहाँ पर देख सकते हैं सीटों का कितना क्या, कौन कौन से कैटेगरी को कितनी सीटें रखी गई हैं, ये सारा कुछ यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर बात करें कि फीस आपको कितना देना है। फीस दोस्तों यहाँ पर जो है बिहार राज्य के मूल निवासी हो गए, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर हो गए, जनरल कैंडिडेट हो गए या अदर स्टेट वाले हो गए, उन सभी को दोस्तों छः सौ पचहत्तर रुपये देना है। और सिर्फ बिहार के जो निवासी हैं, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, उन्हीं को दोस्तों और महिलाओं को दोस्तों यहाँ पर जो है एक सौ अस्सी रुपये यहाँ पर पेमेंट करना होगा, जो net banking, credit card, debit card के माध्यम से आप पेमेंट कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों, और आपको आने वाले समय में दोस्तों इसके रिगार्डिंग में आपको कट ऑफ वगैरह की पूरी प्रॉपर जानकारी यहाँ पर देने वाला हूँ। तो इस चैनल को आपको सब्सक्राइब करके जरूर रखना चाहिए, ताकि इससे रिलेटेड कोई भी अपडेट आता रहेगा तो आपको इस चैनल के माध्यम से सूचना आपको मिलती रहेगी। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. जय हिंद।